दोस्तों आपके पास से only 17,000 रूपीज और आपको चाहिए एक best all-rounder phone तो एक phone only आपके लिए है क्योंकि इस phone का design बोलिए, build quality बोलिए, display बोलिए, camera बोलिए, battery बोलिए, optimization बोलिए, बहुत बढ़िया है दोस्तों, Poco की तरफ से Poco X5 Pro, one and only ऐसा phone जो 17,000 रूपीज पर आपको best value offer कर रहा है और इस phone को में 10 मांथ यूज़ कर रहा हूँ, 10 मांथ के बाद में बोल रहा हूँ, इस phone के साथ आप लोग जाहिए देखिए, flip cut पर happy new year sell चल रहा है, बतलब इस year का end sell actually चल रहा है और Poco का X5 Pro जब launch हुआ था इसका कीमत ता best variant का 22,000 रूपीज, बत आभी आपको without offer, without offer में बोल रहा हूँ, इसका flat price है 16,999 रूपीज अंडर 7,000, 6 GB variant, 128 GB internal memory, आपके पास कोई भी flip cut का जो access bank का credit card है न, इसमें आपको 850 रूपीज का flat discount देखने के लिए मिल जाएगा और offer के साथ इसका price और भी खट जाएगा, price होगा only 16,149 रूपीज, देखिए ये जो price bracket है, ये price bracket के हिसाब से इस phone के साथ आपको जो actually value देखने के लिए मिल रहा है न, बहुत बढ़िया है डिस्पले में आपको 6.7 inch का आपको AMOLED पैनल देखने के लिए मिल जाएगा, 120Hz का refresh rate है आपको doll vision का भी certification देखने के लिए मिल रहा है, bezel and chin देखिए, बहुत बढ़िया है इस price range के हिसाब से, definitely display बढ़िया है इस प्रोपोन का positive point है एंड जो camera का section है न, trust me camera भी आपको under 17,000 में, under 20,000 में actually best value provide कर रहा है 108MP का जो optimization आपको देखने के लिए मिलेगा न, बहुत बढ़िया है, video का quality भी आपको बढ़िया मिलेगा, आपको इदर EIS का बढ़िया support देखने के लिए मिलेगा 4K 30fps पर आपको इदर stabilization भी बहुत बढ़िया देखने के लिए मिल रहा है, and 1080p भी आपको इदर stabilization भी देखने के लिए मिल जाएगा, front camera भी आपको ठीक ठाक stabilization देखने के लिए मिल जाएगा तो blogging के लिए, video shoot के लिए, photographic के लिए, under 20,000 में एक best camera phone है, सामने आपको 16MP का selfie camera इदर देखने के लिए मिलता है, 5000 image का battery and inbox 67W का charger भी आपको इदर देखने के लिए मिल रहा है, trust me 5G network पर आपको 6 hour plus आपको skin on time देखने के लिए मिल जाएगा, and 4G network पर आपको 7 hour to 8 hour आपको skin on time देखने के लिए मिल जाएगा, मैं use करने के बाद मैं आपके साथ feedback share कर रहा हूँ, and आपको अदर dual studio speaker का option देखने के लिए मिल जाएगा, Dolby Atomos का support है, 3.5 mm audio jack का support मिलेगा, UFS 2.2 storage type है, 6GB RAM, and इस phone का जो software का section है, software भी आपको optimization देखने के लिए मिल रहा है, definitely, जो optimization आभी Poco के साथ आपको actually देखने के लिए मिल रहे है, जो जो इस phone को use कर रहे हो, Poco F5 को use कर रहे हो, Poco X5 Pro को use कर रहे हो, आप definitely comment section पर आपका feedback share कर सकते हो, आभी Poco का software का optimization specially X series पर, F series पर बहुत बढ़िया देखने के लिए मिल जाएगा, and आगे जाकर Android 14 के साथ आपको HyperOS का update भी इस phone क के साथ देखने के लिए मिल जाएगा, दोस्तों इस phone का एक full review में definitely लेके आऊँगा, दो तीन दीन में full review, after 10 month कि ए phone actually कैसा platform कर रहा है, सब कुछ in detail बताऊँगा, but इस phone के साथ आप लोग जाहिए, flip cut पर जो sale आपको देखने के लिए मिल रहे है, 31st of December तक आपको देखने के share कर सकते हो, इस phone के साथ आपका experience actually क्या देखने के लिए मिल रहे है, real life का experience के बद बड़े मैं बोल रहा हूँ, और जो motherboard का dating बाला issue है अभी 2023 में नया जो unit पोको ने लाँच किया है, नया unit पर आपको motherboard का issue देखने के लिए नहीं मिल रहे, M-series बताइए, X-series बोलिए, और Ape Series बोलिए, और इस phone के साथ भी आपको आगय जाकर definitely problem शायद देखने के लिए नहीं मिलेगा, तो इस phone के साथ आप लोग जा सकते हो, मैं आपको assure कर रहा हूँ, buy करने के लिए, ये कोई paid promotion नहीं है, मेरा feedback मैं आपके साथ share कर रहा हूँ, दोस्तों, वीडियो को like करके share कर दीजे and wait किजिए next video का and इस phone का एक full review definitely में लेका हूँगा, उसके लिए भी subscribe करके notification प्रेस करके all कर दीजे,